कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि आप लोगों को आज टेलीग्रम ग्रूप में बताया था बहुत सारा स्टॉक भी दिया था कालका स्टॉक का भी रेकमेंडेशन किया था सबी स्टॉक में आपको दमदर मुवमेंट देखने को मिला है आप देख सकते हैं तो पहला बाला जो स्टॉक दिया था टाटा पाउर का ओपन हुआ हमारा टार्गेट में इसका बात अगर आप देखेंगे यहां पे 15% का राली दिखाया आप सोच सकते हैं कितना बड़ा मु चाहते हैं तो definitely हमारा गो टेकनिकल कोर्स है इसमें जायन कर सकते हैं बहुत ही नोमिनल की है 5500 काют सा बहुत ही चोटा सा कोर्स है लेकिन बहुत इफेक्टिव और आंप तौव पूर्ल है तो आप इसमें चाहें जायन कर सकते हैं तो चलिए कॉल के लिए जो जो इंटाटे स तो यहां पर टेक्निकली हम देखेंगे यहां पर जो सपोर्ट जोन इसका बन रहा है रिसेंट सपोर्ट जोन 223 225 तू अगर आप देखेंगे 221 का रेंज में बन रहा है अभी फिलाल मार्केट 225 का रेंज में है तो आपको सिंपल सा क्या करना है देखिए यहां पर आपको मार्केट को लॉंग पोजिशन पे लॉंग कर लेना है और आपका जो स्टफलस रहेगा इसका नीचे रहेगा मतलब 3 रुपे का स्टफलस आप रखिए अगर आप पूरा क्लोज भी आप बाय कर सकते हैं 225 226 के रेंज में बाय किजिए यहां पर 220 में आपका स्टफलस रहेगा चार रुपे का चार या पांच रुपे का रहेगा क्यूंकि यहां पर मर्केट बहुत ही अच्छा का सा काल बूलिस मूवमेंट दे सकता है तो आप इसमें आराम से बाय कर सकते हैं तो आपका जो टर्गेट रहेगा फास टर्गेट जो रहेगा मैं आपको बता देता हूँ फास टर्गेट आपका रहेगा आपका यह ड्रा कर लेते हैं ट्रेंड लाइन तो 232 का फास टर्गेट यहां पर रहेगा और इसको अगर ब बुलिश से टाटा पॉर बहुत बुलिश मुवमेंट में है तो ये वाला टरगेट का लाचिव होने का चांसे ज़्यादा है तो आप कल इंटरडे में इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो चलिए दूसरा वाला जो स्टॉक रहेगा आटो सेक्टर का स्टॉक से बहुत अच्छा खासा मुवमेंट दिया है अभी तक आटो सेक्टर ने मुवमेंट शुरू हो गया है टाटा पार लगबग आप आज 20% का रिटेन दिया है 100 रूपीज का आसपास गया है और इसके साथ और एक जो छोटा सा स्टॉक है अशोक लेलियान आप देख सकते हैं इसका मैं अभी ओपन करूँगा इसमें भी आपको अच्छा खासा मुवमेंट देखने को मिल सकता है तो आज भी अशोक लेलियान में अगर जखेंगे तो 6% तक यहां पर मुवमेंट हुआ था लगबग 150 तक मार्केट गया था तो इसके ससमें आपको क्या करना है देखिए मार् कि ही ठीक है यह एक डूपर का स्टपॉस अफका जो रहेगा ग्रेगा इसका नीचे आपका स्टप्या देना बहुत जरुए इसको भी लंग कर सकते हैं में जैसे कि बोला हूं मार्केट बहुत यूबूली से तो टेंपरारी यहां पर कुछ यहां पर तरौदर हो शकता है तो आप सिंपल सा यहां पर बाई कर लिजी तो आपको मैं दो टर्गेट यहां पर दिखाऊंगा दो टर्गेट आपको आचिव हो सकता है कल इसका जो stop loss आपको रहेगा इसका थोड़ा नीचे रखिए मतलब 144 पर आपका stop loss रखिए तो आपका जो first target यहां पर रहेगा 149.75 का एफिनली इसका high को फिर से touch कर सकता है अगर यह आपला high को अगर तूट जाता है तो definitely आगे जाके आपका 151.75 और 152 का target पी आपको आचिव होने के कल दिख सकता है तो यह वाला दो target रहेगा first target 149.75 और second target आपका रहेगा 152 का तो definitely आप यह वाला stock को intraday के लिए buy कर सकते हैं और positional के लिए भी इसको थोड़ा long term के लिए भी पाए कर सकते हैं तो हम लोग आपको बहुत सारा positional call group में दे रहे हैं आप देच सकते हैं कितना अच्छा सा movement हो रहा है बहुत सारे जो clients से हम लोग का उन लोग का एक-एक महीन में 30% 40% का return भी मिला है मैं कुछ screenshot भी doing trade calls and also अगर आप हम लोग का telegram channel में जाइन नहीं किये तो definitely join किजिए ताकि आपको वहां पे भी बहुत सारा technicals मिल जाएगे stocks मिल जाएगे तो आपको वहां पे क्या होता है कि आपको learning के साथ-साथ earning भी अच्छे तरह से हो सकता है तो thank you thank you for watching this video